राष्ट्रीय राजधानी में न्यूनतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस से कम होने से सुबह के वक्त मौसम में थोड़ी ठंडक बढ़ने के साथ ही दशहरे के अगले दिन रविवार को NCR में प्रदूषण का स्तर बढ़ गया है। इस वजह से दिल्ली सहित NCR के ज्यादातर प्रमुख शहरों में एयर इंडेक्स 200 के पार पहुँच गया है। इससे हवा की गुणवत्ता खराब श्रेणी में पहुँच गई है। इसके मद्देनजर वायु गुणवत्ता प्रबंध आयोग की सब कमेटी की बैठक हुई, जिसमें प्रदूषण की मौजूदा स्थिति और ग्रेप यानी ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान लागू करने के विकल्पों पर चर्चा की गई, जिसमें तय किया गया कि प्रदूषण के स्तर में सुधार नहीं होने पर एक या दो दिन में ग्रैब के पहले चरण के प्रतिबंध लागू हो जाएँगे। वैसे सीपीसीबी, मौसम विभाग, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के आईआईटीएम से मिली जानकारी के आधार पर आयोग को उम्मीद है कि हवा की गुणवत्ता में सोमवार को सुधार हो सकता है। इससे हवा की गुणवत्ता मध्यम श्रेणी में वापस पहुँच सकती है। सीपीसीबी द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली में एयर इंडेक्स 224 रहा। इसके एक दिन पहले दिल्ली का एयर इंडेक्स मध्यम श्रेणी में 155 था। न्यूनतम तापमान में हुई गिरावट के अलावा रात में पटाखे जलाना भी एयर इंडेक्स बढ़ने का कारण माना जा रहा है। आयोग का कहना है कि सब कमेटी की परिस्थितियों पर नजर बनी हुई है। शनिवार की रात एयर क्वालिटी इंडेक्स बढ़ना शुरू हुआ था और रविवार को दोपहर तक एयर इंडेक्स बढ़ा। शाम पाँच बजे एयर क्वालिटी इंडेक्स घटकर 222 पहुँच गया। ग्रेप के पहले चरण का प्रतिबंध लागू करने के लिए एक या दो कमेटी और देखेगी। वहीं सीपीसीबी के अनुसार दिल्ली में अगले दिन हवा की गुणवत्ता खराब से सुधार होकर मध्यम श्रेणी में पहुँच सकती है। दिल्ली में इससे पहले 25 सितंबर को हवा खराब श्रेणी में थी। इसके बाद प्रदूषण के स्तर में सुधार हुआ था। 18 दिन बाद और इस माह पहली बार दिल्ली में हवा खराब श्रेणी में पहुँची है। दिल्ली के चौंतीस प्रदूषण निगरानी केंद्रों में से 25 जगहों पर हवा खराब श्रेणी में रही। आनंद विहार में प्रदूषण सबसे ज्यादा रहा, वहां एयर इंडेक्स 377 रहा। दिल्ली के प्रदूषण में वाहनों के धुएँ की भागीदारी बीस दशमलव अट्ठावन प्रतिशत, फैक्ट्रियों की भागीदारी चार दशमलव चार आठ प्रतिशत, कूड़ा जलाने की भागीदारी एक दशमलव आठ नौ प्रतिशत रही। NCR के शहरों में गाजियाबाद, नोएडा और ग्रेटर नोएडा में हवा की गुणवत्ता खराब श्रेणी में रही। गुरुग्राम और फरीदाबाद में हवा की गुणवत्ता मध्यम श्रेणी में रही।